Success mantra YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम करेंगे geometry का थर्ड पार्ट। पिछली क्लास में हमने फर्स्ट और सेकंड पार्ट क्लियर कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो जरूर देखें। आज हम करेंगे quadrilateral and its properties. Video को कंप्लीट देखना, कहीं पे भी स्किप मत करना। अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब हम देखते हैं quadrilateral and its properties. Cyclic quadrilateral. Cyclic quadrilateral क्या होता है? सर्कल, इसके अंदर क्या है? रेक्टेंगल। इसकी एक मेन बात है, जो आमने सामने के एंगल्स होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं? 180 के। आमने सामने के एंगल्स किसके इक्वल होते हैं? 180 के। ओके, अब देखो ये कोई सर्कल है, इस सर्कल का ये सेंटर है और ये इसे टच कर रही है तो ये क्या है? एक टेंजेंट है। सर्कल के साथ टेंजेंट क्या है? ये है। अब देखो ये कोई सर्कल है, इसमें ये दो लाइंस क्या कर रही हैं? आपस में क्रॉस कर रही हैं, क्रॉस कर रही हैं और ये कोई पॉइंट है, इस पॉइंट के थ्रू क्रॉस कर रही हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा? A P cross B P, D P cross B C equal हो जाएंगे। ये इसके इक्वल हो जाएगा और इसकी मल्टीप्लाई इसकी मल्टीप्लाई इज इक्वल्स टू में डी पी की मल्टीप्लाई डी सी की मल्टीप्लाई। नेक्स्ट देखो, इसमें ये सर्कल गिवन है, ये इसका कोई सेंटर है, यहाँ पे बाहर कोई क्या ले लिया? पॉइंट ले लिया और इस पॉइंट से दो टेंजेंट ले लिए, ए और बी, ए पी और बी पी टेंजेंट ले लिया, तो ये इसके इक्वल हो जाएगा, A P equals to P B, ये दोनों टेंजेंट्स क्या हो जाएंगे? इक्वल हो जाएंगे। अगर क्वेश्चन में ये गिवन है, अगर ये ऐसे स्टेटमेंट गिवन है और यहाँ पे आपको फाइव दे दिया और ये फाइंड आउट करना है, तो ये क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा इसके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? फाइव आ जाएगा। अब देखो एक टेंजेंट दे दी और एक कोड दे दी, ओके, तो ये पॉइंट पी से मिल रही है, ये पॉइंट पी पे मिल रही है, तो हमारा क्या जगह टेंजेंट तो ये है और ये कोड है ए बी, और पॉइंट कहाँ पे मिल रही है? पी पे, तो पी टी का स्क्वायर, पी टी का स्क्वायर जो ये वाला टेंजेंट है ये किसके इक्वल हो जाएगा? P A multiply P B, P B multiply P A. Okay, अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है? अब यहाँ पे टेंजेंट गिवन है या नहीं गिवन है, आप बताओ।
हमें तो पता है टेंजेंट तो बाहर से टच करेगा सर्कल को, बट ये तो बाहर से कोई कोई भी लाइन टच नहीं कर रही, तो ये क्या नहीं है, टेंजेंट नहीं है। टेंजेंट नहीं है तो क्या ये कोड है, कोड को बाहर मिला दिया पॉइंट पी पे, पॉइंट पी पे मिला दिया ए पी। जो ये पॉइंट पी है ना ये सब के साथ मिलेगा, जैसे ए के साथ भी, बी के साथ भी, सी के साथ भी और डी के साथ भी, चाहे ये पॉइंट बाहर हो या फिर चाहे ये पॉइंट अंदर हो। अब यहाँ पे बाहर है तो हमने क्या कर लिया इसमें A P, A P multiply P B और P P C multiply P D. अब देखो पैरेलल कोड, ये दो सर्कल हैं, ये कोड इसके पैरेलल है और ये कोड इसके पैरेलल है, ठीक है। ये तो अपोजिट साइड है, इस सेंटर के अपोजिट है ना, एक इस इस साइड है और एक इस साइड है, और ये सेंटर के एक ही साइड है, सेम साइड है। अगर सेम साइड है तो क्या हो जाएगा, P प्लस बी, और अपोजिट साइड है तो P प्लस बी और सेम साइड है तो P माइनस बी। P क्या है यहाँ पे परपेंडिकुलर और B क्या है बेस। अब इसको हम एक क्वेश्चन के साथ देखते हैं। क्वेश्चन में क्या गिवन है, Two chords of 8 and 6 centimeter are drawn in a circle having radius 5 centimeter. Circle का रेडियस कितना है, 5 सेंटीमीटर है, और जो कॉर्ड है उसकी लेंथ, एक की लेंथ क्या है 8 है, दूसरे की लेंथ क्या है 6 है। Chords are opposite side to the centre. जो कॉर्ड्स हैं वो क्या है अपोजिट है किसके, सेंटर के, सेम साइड नहीं है। अगर अपोजिट साइड में है तो क्या हो जाएगा, P प्लस बी हो जाएगा। अब देखो P और B का हमें कैसे पता चलेगा कि ये P है और ये B है। इसका हाफ कर लिया, इसका हाफ कर लिया, ये थ्री हो गया और ये फोर हो गया। और ये जो हाइपोटेन्यूज है ये हमें गिवन है फाइव सेंटीमीटर रेडियस। जो रेडियस है वही तो हाइपोटेन्यूज होगा, वही तो सबसे बड़ी लेंथ होगी सर्कल में जो हमें हाइपोटेन्यूज गिवन है, रेडियस गिवन है। ओके, थ्री ये हो गया, फोर ये हो गया, और जो ये फोर थ्री ये हो गया सॉरी, और फाइव ये हो गया। जो यहाँ पे फोर बचा है वो यहाँ पे आ जाएगा, और जो यहाँ पे फोर थ्री बचा है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस ट्रायंगल से और इस ट्रायंगल से हम क्या निकाल लेंगे, P प्लस बी। तो four plus three equals to में सेवन। अगर आपको डायरेक्ट लर्न करना है तो डायरेक्ट लर्न कर लो, ये डायग्राम बनाने की कोई नीड नहीं है। Half of the both chords is perpendicular and base. जो दो कॉर्ड गिवन है उनका हाफ एक परपेंडिकुलर हो जाएगा, एक बेस हो जाएगा। जैसे ये एट है और ये सिक्स है, एट का क्या हो जाएगा फोर फोर, और सिक्स का क्या हो जाएगा थ्री थ्री। एक फोर यहाँ पे, एक थ्री यहाँ पे चला जाएगा, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर, और रेडियस हमें गिवन था।
अब देखो मेजर सेगमेंट और माइनर सेगमेंट। मेजर सेगमेंट क्या होती है और माइनर, मेजर का मतलब जो ज-, बड़ा एरिया हो और माइनर का मतलब जो छोटा एरिया हो। Major segment angle will be less than 90। जो मेजर है ऊपर वाले में, ऊपर वाले में हमेशा 90 से क्या हो जाएंगे, एंगल कम होंगे। अगर इसमें स्टेटमेंट में अगर एक एंगल हमें गिवन है 90 का, ठीक है, और इसमें यह पूछा जाए कितने एंगल और बनेंगे, तो इसमें स-, और सभी एंगल भी कितने के बनेंगे, 90 के। अगर एक एंगल 45 का है तो दूसरे एंगल भी कितने के बन जाएंगे, 45 के। अगर माइनर में 130 गिवन है एक एंगल और दूसरे पूछे गए हैं तो वो भी कितने के बन जाएंगे, 130 के। सबसे बड़ी बात इसमें यही है कि सेम एंगल बनेंगे। देखो in major segment one angle is 50 then other will also 50। अगर एक एंगल 50 का गिवन है ऊपर वाले एरिया में तो सभी एंगल्स किसके हो जाएंगे, 50 के। और माइनर में भी यही है, ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा और अगर एक एंगल 130 का गिवन है तो सभी क्या हो जाएंगे, 130 के गिवन हो जाएंगे, सॉरी 130 का हो जाएंगे। अब देखो right angle triangle in circle, ये कोई सर्कल है, इसके अंदर राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर दी। अब देखो इसमें ये तो हो नहीं सकता भाई राइट एंगल यहाँ से ड्रॉ हो जाएगी, ठीक है, ये टच भी तो करनी चाहिए। तो जो इसका हाइपोटेन्यूज होगा वो क्या हो जाएगा, सेंटर को क्रॉस करेगा, सेंटर को क्रॉस करेगा तो इसका रेडियस हो जाएगा सर्कल का। हाइपोटेन्यूज ए सी वो क्या है, डायमीटर, और जो इसका हाफ कर दिया ए सी का वो क्या बन जाएगी, सरकम रे-, रेडियस। और मिड पॉइंट ओ क्या है, ये क्या है, सरकम सेंटर, इसको क्या बोलेंगे, सरकम सेंटर। अब देखो अगर हमें ये गिवन है कि internal bisector in, in centre of circle और एक्सटर्नल बाइसेक्टर, बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना, वो क्या होता है, बाइसेक्टर। अब ये हमारे पास सर्कल है, इसमें ट्रायंगल दे दी ए बी सी, और ये क्या है, सेंट-, इन इंटरनल है ना, इंटर में है जो, ये क्या है, इंटर बाइसेक्टर। कहाँ पे है, सर्कल के अंदर है। अगर सर्कल के अंदर है तो हम क्या है फॉर्मूला निकाल ले लेंगे, 90 प्लस हाफ ऑफ जो एंगल हमें ट्रायंगल में गिवन नहीं है उसका हाफ कर देंगे। और अगर एक्सटर्नल निकालना है, एक्सटर्नल मीन्स टू उससे बाहर, इस सर्कल्स के जो ये सर्कल है उसकी जो ये ट्रायंगल है उससे जो बाहर कोई पॉइंट पी बना रहा है एक्सटर्नल, तो उसको क्या कर देंगे, माइनस। बस दो फॉर्मूले याद करने हैं। इंटरनल में तो 90 प्लस हाफ ऑफ जो एंगल ट्रायंगल में गिवन नहीं है वो, और एक्सटर्नल के लिए माइनस हो जाए। इस एग्जाम्पल में क्या है, A B C, A B C हमें गिवन है कितना, 60 डिग्री, और B C A, B C A given है 80। हमें निकालना क्या है, आई। आई सपोज कर लिया, यहाँ पे आई है, ये इन सेंटर पे आई है। आई फाइंड आउट करना है तो हम क्या करेंगे, पहले इन दोनों का सम कर लेंगे। 180 माइनस में 60 प्लस 80 इज इक्वल्स टू में 40 आ जाएगा। अगर इन सेंटर निकालना है तो इन इन सेंटर में 90 plus half of I, I हमने यहाँ से निकाल लिया है, वो क्या आ गया 40। 40 कैसे आया, 180 में से इन दोनों को माइनस कर दिया। हमें पता है कि ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम 180 के इक्वल होता है, दो एंगल हमें गिवन है, 180 में से इन दोनों को माइनस कर दिया तो जो आई है वो क्या आ जाएगा 40, और 40 से क्या करते हैं मल्टीप्लाई, तो हमारा जो थर्ड एंगल है वो किसके इक्वल आ जाएगा 110 के। और आउट सेंटर है तो आउट सेंटर में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगी। यही चीज देखिए 40 माइनस हो गया। अगर यही सेम एंगल गिवन है, एक्सटीरियर एंगल गिवन है एक्सटर्नल, और पॉइंट पी कोई बाहर है। अब देखो डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, इसके नाम से ही पता चल रहा है डायरेक्ट कॉमन, कॉमन का मतलब एक टेंजेंट। ये दो सर्कल गिवन है, इसका एक का टेंजेंट ये है और इसका टेंजेंट, दोनों का टेंजेंट क्या है, डायरेक्ट है, और इसका रेडियस कैपिटल आर है, इसका रेडियस स्मॉल आर है। तो हमें डी सी टी निकालनी है। डी सी टी क्या होती है, direct common tangent, length of a direct common tangent, जो कि क्या है ए बी और सी डी। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, रूट ऑफ डी का स्क्वायर, इसका square minus capital R minus small R का स्क्वायर, इसका होल अंडर रूट। समझ आई बात, नहीं आई दोबारा देख लो। जो ये ट्रायंगल है, सॉरी ये दो सर्कल हैं, इस पे ये एक टेंजेंट है और एक टेंजेंट ये है, इनकी लेंथ निकालनी है कि क्या लेंथ होगी, और हमें ये डिस्टेंस हमें गिवन है, स्मॉल आर और कैपिटल आर, आर दोनों गिवन है। बस उसका क्या करना है, रूट करना है इस डिस्टेंस का minus capital R minus small R का स्क्वायर, बस डी सी टी में ये है। और ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल में क्या है, ये काट रहे ना ट्रांसवर्सल में, देखो वो तो डायरेक्ट थे और ये क्या है ट्रांसवर्सल। ट्रांसवर्सल में क्या हो जाएगा, बस एक चीज है यहाँ पे प्लस हो जाएगा और फॉर्मूला सेम है, रूट ऑफ डी स्क्वायर, ये डी है, root of D square minus R plus R का स्क्वायर।
ओके, अब देखो नेक्स्ट, सरकम सर्कल और सरकम सेंटर, इन सेंटर और इन सर्कल। इसका मतलब ये है कि जो ये सर्कल है इसके अंदर कोई भी इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो उसका रेडियस निकालना है तो क्या आ जाएगा फॉर्मूला ए अपॉन में रूट थ्री, ए क्या है साइड। अगर क्या आ जाए सर्कल के बाहर ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है और इसका रेडियस फाइंड आउट करना है तो हमारे पास क्या आ जाएगा आर इज इक्वल्स टू में ए अपॉन में टू रूट थ्री। और अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है तो रेड आर क्या हो जाएगा A B C, A B C क्या है साइड जो हमें गिवन है, फोर इंटू में एरिया ऑफ ट्रायंगल, जो एरिया ऑफ ट्रायंगल है वो किससे निकल जाएगा हीरोज फॉर्मूला से। और इसके लिए क्या हो जाएगा टू इंटू में area of triangle A plus B plus C, यहाँ पे A plus B plus C multiply में यहाँ पे प्लस में हो जाएगा, यहाँ पे फोर है यहाँ पे टू, और एरिया ऑफ ट्रायंगल दोनों में सेम रहेगा। ये क्या, और यहाँ पे टू नहीं आएगा यहाँ पे टू आएगा। ये कुछ फॉर्मूले हैं, ये डायरेक्ट यूज करने हैं। Find the two sides of triangle, अगर क्या आ जाए दो साइड गिवन है और एक एंगल गिवन है तो एरिया क्या जगह हाफ इंटू में ए इंटू में बी साइन थीटा। अगर स्क्वायर है, स्क्वायर में क्या हो जाती है दोनों साइड इक्वल होती है ए और बी, तो A square sine of theta हो जाएगा, हाफ भी आएगा इसमें। अब देखो ये क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर इंटू में थीटा बाई थ्री सिक्सटी, और स्क्वायर और रेक्टेंगल गिवन है और एक स्क्वायर गिवन है, उसका फोर्थ हिस्सा ये है, तो इसका क्या हो जाएगा pi r square, pi r square by में फोर, पूरे सर्कल का फोर्थ पार्ट है। अगर ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल में ये सर्कल दे दिए इसका फोर्थ फोर्थ पार्ट, तो क्या हो जाएगा pi r square by two. Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.